खबरे जो आपको सीधे जोड़ती हैं हमसे जिनका आपकी जिन्दगी पर होता है सीधा असर खबरों की वही तस्वीर बिना मतले बिना डर्ण जज़बा सच का लिए सच दिखाते हैं नमस्कार मैं हूँ आपके साथ जहारा और आप देख रही हैं मननस समचार तो चले डालते हैं सवक्त की तासा खबर पर नजर बिहार परबारी मुहमत रहमातुला की रिपोर्ट दो बेटी जन्ने पर पहले पत्नी को छोड़ा पिडिता ने लिया पुलिस का सारा तो पती ने ओकेस्ट्रा में बेच दिया सुपोल्स त्रिवे निगजन थानाक्षेतर के एक युवग ने दो बेटी जन्ने पर पहले अपनी पत्नी को छोड़ा जब अपने हकी लड़ाई लड़ने को लेकर महिला ने थाना पुलिस का सारा लिया तो पती ने मुकत्मे से बचने के लिए पत्नी का फरनकर उसे ओकेस्ट्रा में बेच दिया करीब चार महिने के बाद किसी तरह वहां से बाकर पिडिदा ने अपनी जान बचाई मामले की जानकाई देती हुए तिरी मिन थानाक्षेतर के लटोना वाड नमर 6 निवासी पिडिदा रोजी परवीन ने बताया कि वर्ष 2013 में उसकी शादी मदेपुरा जीरा के शंकरपूर इकरा निवासी शाह नवास के साथ हुई थी जिससे उससे दो बेटी हुई बेटी होने के कारण एक वर्ष पहले उसके पती ने उससे चोड़ दिया और दूसी शादी कर लिए जिसको लेकर वो कॉर्ट में मामला दर्ज करवा कर उससे मैंटेंशन की मांग कर रही थी पिडिदा ने बताए कि कार्ट केंटिम सुनवाई से पहले दो अपरेल को उसके पड़ोसी सलीमा खातून ने बाजार से समान करेदने की बात कहकर मुझे तिरी मेनिंगंज बाजार इस्तिते होटल पर ले गई जहाँ पर मेरे पती कायम सलीमा खातून के पती मौमद राजू पहले से मौझूद थे जिसमें बाहर से लड़की लाकर नचवाते हैं पिडिता ने बताये कि दोनों मिलकर मुझे जबरदस्ती ओकेस्ट्रा में नचवाते थे और रात में गलत काम करने भी करवाते थे तीन अगस्त को दोनों घड़ पर नहीं थे मोगा देखकर में वहाँ से भागनी के लिए और किसी तरह अपने घर पहुँचकर अपने परिवारवाले को मामले की जान करे दी वही मामले को लेकर तीरी मिनी कर थाना दौआ लगकी का बयान दर्च कर उसे मेडिकल के लिए सदर स्पतार लाय गया मामले को के लेकर केस आई ओए एस आई मदन परकाश ने बताए कि प्रीता के पती दौड़ा परन का मामला दर्च करवाय गया था मामला में प्रीता का एक सुक्सर्ट बयान दर्च किया गया था अनुसंदान जारी है क्या रोजी प्रविन घर कहा है लतोना क्या हुआ है कि यद्या गटना हुई है बोलो है कि मात तुमहारा अप्रमवा था जी मेरा प्रटी और सली मन किला किले गई थे छाप्राव जहां रहा था है कि वा लुचला नार्चा नेरे ने पहले तो फिर वहां से निकली कैसे तुम? यह लड़की मेरा घड़ के पास ला तो यह जड़ी आया है और हमको रूम के छोड़ दी तो हम फर काड़ी बद के मात की आया है अई पती क्यों तुम्हारा ले जाके नचवारा था थी? पती हमको छोड़ दिया है दुसरा साधी कर दिया है तो हमसे कोल मतलब नहीं तुमको नचवार था? मतलब बेच के नियु दिया है तुमको यहां से कब लेके जया है? हरा चार मुहना हो गई है फिर घर कैसे आई तो भाग की आई हैं अब कहा गई पहले नहीं थे भारा नहीं थे में पास आई यह हैं अभी आई अभी कहा है हैं अभी तू सुपबोल अगी हो, किन के साथ आई हो कि पापा जातुím के साथ आ राए है आपें प्सपा मुम्मी परसासम के साथ हैं तो क्या चाहत हैं इ conviction इनसाप चाहरे हैं कौन है आपकी वो लीटवी दिया क्या मामुलह हुआ आखिए। तो नो जो पुर्णाप नात है? व्हाल जो जो कहां लेगे तो लेगे जो पता नहीं चेल कि अपको पास के से बच्ची कि अपने एये लेगे अभी कहां आया अपने रहते हैं तकम जो किया चाहते हैं? इंसाफ क्या नम आपका? सेमूल खातुन. साथ 1.003 थाना त्थाना संकर पूर जिला समनेपुरा दिया उंक हमारे बच्चया को दू लर्क गाल हुआ उन्य दिन के बाद नर्का क्या गा तो इसको मार्कित कभा डिया वो थूस्रा साधी कर लिया था हम हो सपल माק हम दौड़ियक केस किया है तो हुकिल बहुंक 1956 में के स planner केस किजियें 2010 लौम तो हम केस कुछ लौकिल बहुला जे में मेंूंटरास केस किंग जियें किस ने उठा लिया मंजूर कोन है अपका समधी अच्छा है सानावाज मजलीश सद्रयानौ कितने दिन के बाद बराम किये हुए आपकी बच्छी चार महना के बाद है फ्यार किये थे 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 फ्रहन हुए अफ्रहन हुए आपको परसासन आपको मजद नहीं कित्या नहीं किया अफ्यार माथा हुए नहीं किया熟 जक्शी आपका कि अब दो जुआ दो इसने मरें संद्दान्वेकिस चैए कि अधि क्या मामला है इसाफ वाइब नाहिए इस लड़की का मेडिकल करवाने आया है क्या मामला है सर्थ इसका ममला है इसका फादर अफ़रन का केस किया था इसमें हमने अनुसंधान किया हम ही अनुसंधान करता था तो अनुसंधान के दौरान मुझे गुपशर के दुवारा पता चला कि ये लर्की सिवान छक्रा में नर्थकी का काज करती है हम उहां जाकर के रेड किया दो तिन दो तीन थाना सहयोग से हमने छपामारी किया लड़की तो बरामत नहीं हुई लेकिन जब मैं घर पर आ करके दवाब डाला जो लड़की इसको ले करके गई थी तो दो तीन दिन के बाद लड़की उने घर पर आई उस बीच में हम छूती में थे तो थाना अधिलक्स के वज़ा आई लिए था उनको बेच लिए गया था उनकी उन्सोसं कर रहा जा रहा था जारा क्या अब इसमदबानर पुख्ष। ज्यान करी मारे किया दाम हम असर अपगा वेशाई मधनपोड़ार खेंग ठेच है